नमस्ते बच्चों, मैं हूँ संगीता संजय देशमुख, KRISHNA MAHAVIDYALAYA RETHARE बुद्रुक से। आज हम व्यवहारिक हिंदी में से पाठ क्रमांक सोलह मैं उद्घोषक, लेखक है आनंद सिंह, इस पाठ के बारे में जानकारी लेते हैं। पहले हम लेखक परिचय देखते हैं। मैं उद्घोषक के लेखक हैं आनंद सिंह। लेखक परिचय। आनंद प्रकाश सिंह जी का जन्म 21 जुलाई उन्नीस सौ अट्ठावन को असम राज्य के धुबरी नामक स्थान पर हुआ। आपकी शिक्षा दीक्षा उत्तर प्रदेश के प्रतापगढ़ एवं इलाहाबाद में हुई। आपकी रुचियों और वृत्तियों ने आपको कविता, लेख, फिल्म, नाट्य और कला समीक्षा का हस्ताक्षर बना दिया। श्रेष्ठ उद्घोषक तथा सफल मंच संचालक के रूप में आपकी विशेष पहचान है। आकाशवाणी मुंबई में 29 वर्ष उद्घोषक के रूप में अपनी सेवाएँ देकर आप अवकाश ग्रहण कर चुके हैं। आपने आकाशवाणी के लिए आवश्यक संवाद लेखन करते हुए संवाद तथा संप्रेषण क्षेत्र में अपनी विशेष पहचान बनाई है। आपने विभिन्न समसामयिक विषयों पर लेखन करते हुए हिंदी भाषा की सेवा की है। आपकी प्रमुख कृतियाँ पत्र पत्रिकाओं में विभिन्न विषयों पर लेख, समीक्षाएँ, कहानियाँ, कविताएँ आदि प्रकाशित है। आत्मकथा। आत्मकथा लेखन हिंदी साहित्य में रोचक और पठनीय लेखन माना जाता है। अपने अनुभवों, व्यक्तिगत प्रसंगों को पूरी निष्ठा से बताना आत्मकथा की पहली शर्त है। इसमें लेखक की तटस्थता, घटनाओं के प्रति निरपेक्षता का निर्वाह आत्मकथा को विश्वसनीय बना देती है।
आत्मकथा मैं इस उत्तम पुरुषवाचक सर्वनाम में लिखना आवश्यक है। अब हम पाठ परिचय देखते हैं। यहाँ सूत्र संचालन की प्रस्तुति आत्मकथा के रूप में की गई है। प्रस्तुत पाठ में लेखक ने सफल उद्घोषक अथवा मंच संचालक बनने के लिए आवश्यक गुणों का उल्लेख किया है। लेखक का मानना है कि कार्यक्रम की सफलता मंच संचालक के आकर्षक और उत्तम संचालन पर निर्भर करती है। संचालक की सूझबूझ, समय सूचकता, हाजिर जवाबी और भाषा प्रभुत्व समारोह को नए आयाम प्रदान करते हैं। वर्तमान काल में मंच अथवा सूत्र संचालन कार्य अपने आप में महत्वपूर्ण कार्य के रूप में प्रसिद्ध हो गया है। यह हो गया लेखक का परिचय, उनकी कृतियाँ तथा आत्मकथा इस विधा का परिचय और पाठ परिचय संक्षिप्त में। देखिए बच्चों, अब हम पाठ को शुरुआत करते हैं। पाठ का नाम है मैं उद्घोषक। उद्घोषक यानी पर्यायवाची शब्द है मंच संचालक का, यानी कि अंग्रेजी में इसे एंकर भी कहते हैं। लेखक ने शुरुआत ही की है मैं उद्घोषक, यानी मैं सूत्र संचालक, ऐसा उनका कहना है। संचालक या मंच संचालक श्रोता और वक्ता को जोड़ने वाली कड़ी है। अक्सर हम देखते हैं कौन से भी कार्यक्रमों की शुरुआत मंच संचालक ही करता है और किसी भी समारोह में चांद या चार चांद लगाने का कार्य यही एंकर या सूत्र संचालक या मंच संचालक करता है और वही श्रोता और वक्ता को जोड़ने का कार्य करता है। मानो कि वह एक दुआई है, एक सेतु ही है। आगे लेकर कहते हैं, मैं उसी कड़ी का काम करता हूँ, यानी श्रोता और वक्ता को जोड़ने का कार्य मैं करता हूँ, यानी मैं एंकर हूँ, मैं उद्घोषक हूँ। मेरा काम ही है श्रोता और वक्ता को जोड़ना।
इसके लिए मेरी कई नामचीन व्यक्तियों द्वारा भूरी भूरी प्रशंसा भी हो गई है, ऐसा लेखक ने कहा है। वे कहते हैं, मैं मंच संचालक हूँ, मैं उद्घोषक हूँ और जिन किन्हीं लोगों ने मुझे सुना, मेरा सूत्र संचालन सुना, तब मेरी भूरी भूरी प्रशंसा की। पता है, ये जो तस्वीर है, यह भारत रत्न पंडित भीमसेन जोशी जी की है, यानी बहुत बड़ी हस्ती है यह। और उन्होंने लेखक को सुना, यानी हिंदी में ऐसा ही कहा जाता है कि लेखक को सुना, यानी लेखक का सूत्र संचलन पंडित भीमसेन जी ने सुना। तब भीमसेन जोशी जी ने उनकी सराहना की। सराहना करना यानी मराठी में कौतुक करना। तो उन्होंने किस तरह की सराहना की? वो कहते हैं, अरे भाई, तुम अच्छे उद्घोषक हो, मैं तो तुम्हारा फैन हो गया, यानी मैं आपको चाहने लगा, फैन हो जाना, चाहना। ये बात जब मैं सुनता हूँ तो मुझे गर्व होता है, मुझे गौरवान्वित लगता है, मैं अनुभव करता हूँ, ऐसा लेखक का कहना है। देखिएगा, अक्सर हमारी भी किसी ने प्रशंसा की। अगर आप कक्षा में अव्वल दर्जा पर पास हो जाते हैं, तब अध्यापक आपकी प्रशंसा करते हैं, वाह वाह, बहुत अच्छा किया, बहुत अच्छे गुण प्राप्त किए हैं आपने। तब हम क्या महसूस करते हैं? हमें गर्व होता है या अच्छा लगता है। उसी प्रकार जब भी लेखक उद्घोषक के रूप में कार्य करते हैं और वे जब सफल हो जाते हैं या वे निष्ठा से कार्य करते हैं, इसीलिए उन्हें शाबाशी मिलती है, उनकी प्रशंसा होती है, उनकी सराहना होती है। तब लेखक कहते हैं, यह मुझे गौरवान्वित करने की बात है, मैं गौरवान्वित अनुभव करता हूँ। आगे लेखक कहते हैं, देखिएगा, किसी भी कार्यक्रम में मंच संचालक की बहुत अहम भूमिका होती है। यानी कौन सा भी कार्यक्रम हो, चाहे सांस्कृतिक कार्यक्रम हो, चाहे राजकीय कार्यक्रम हो, चाहे कोई संगीत की महफिल हो, चाहे नामकरण विधि हो, चाहे बर्थडे पार्टी हो, ये कुछ न कुछ कार्यक्रम होते ही रहते हैं अक्सर। और इसी कार्यक्रम में अहम भूमिका, अहम यानी महत्वपूर्ण भूमिका है मंच संचालक की। वही सभा की शुरुआत करता है। हम भी देखते हैं, हमारा पारितोषिक वितरण कार्यक्रम होता है, तब कार्यक्रम की शुरुआत या समारोह की शुरुआत कौन करता है? हम अक्सर देखते हैं जो सूत्र संचलन करने के लिए बैठे हुए होते हैं, वही कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं। किस तरह की शुरुआत करते हैं? क्यों अहम भूमिका है उनकी? क्यों महत्वपूर्ण भूमिका है उनकी? क्योंकि आयोजकों को तथा अतिथियों को वही मंच पर आमंत्रित करते हैं। जैसे कि कहते हैं ना, हम भी देखते हैं, सुस्वागतम सुस्वागतम, आज हमारे समारोह में फलाने फलाने आ गए हैं, इनका हम स्वागत करते हैं। ऐसा हम सुनते हैं अक्सर। यानी वो कौन कहता है? जो सूत्र संचालन करते हैं वही कहते हैं। वही अपनी आवाज़ सहज और हास्य प्रसंगों तथा काव्य पंक्तियों से कार्यक्रम की सफलता निर्धारित करते हैं। यानी कि जो सूत्र संचलन करने के लिए बैठे हुए होते हैं उद्घोषक, वे क्या करते हैं? अपनी आवाज़ से, हास्य प्रसंगों से, काव्य पंक्तियों से कार्यक्रम की शुरुआत करते हैं। लेखक आगे कहते हैं, मैंने कई बार इस महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वाह अत्यंत सफलतापूर्वक किया है। लेखक भी कहते हैं, अरे भाई, मैं मंच संचालक हूँ, मैं उद्घोषक हूँ, तो मैंने भी कई ऐसे कार्यक्रम को महत्वपूर्ण भूमिका का निर्वाह यानी कार्य किया है, निर्वाहक कार्य आगे बढ़ाने वाला। तो मैंने भी अत्यंत सफलतापूर्वक यह काम निभाया है।
लेकिन आगे कहते हैं वे, लेकिन यह सब यूँ अचानक नहीं हो गया। देखिएगा, कौन सी भी काम अगर हम सफलता से करते हैं तो उसमें हम यश प्राप्त करते हैं या उसमें हमें सफलता प्राप्त होती है। सफलता प्राप्त करने के लिए या यश संपादन करने के लिए ये कोई जादुई कांडी नहीं कि यश अचानक मिल जाए। तो इसके लिए क्या करना पड़ता है? इसके लिए लेखक ने यहाँ पर एक मुहावरा इस्तेमाल किया है, मैंने भी इसके लिए बहुत पापड़ बेले हैं। यहाँ पर मुहावरा कौन सा आ गया? पापड़ बेलना, यानी बहुत मेहनत करना या कष्ट उठाना। इसका मतलब क्या है कि जब मैं सफलतापूर्वक यह काम किया तो वह अचानक नहीं हुआ, तो इसके लिए मैंने बहुत कष्ट उठाए हैं। लेखक आगे कहते हैं, आरंभिक दिनों में, यानी जब मैं छोटा सा बच्चा था, तब मैं भाषण देने देने के लिए मंच पर चला जाता था, तब मैं घबराता था, मुझे डर लगता था और मंच पर जो माइक टंगा हुआ होता था वह माइक मुझे सांप की फन की तरह नजर आता था, यानी मुझे डर महसूस हुआ करता था। यह शुरू शुरू के दिनों में, यानी सफलता प्राप्त करने के लिए, अच्छा सूत्र संचालक संचालक होने के लिए या उद्घोषक होने के लिए मैंने बहुत कष्ट उठाए हैं, मैंने बहुत मेहनत की है और यह मेहनत का नतीजा हो गया कि मैं मंच संचालक में सफल हो गया। आगे लेखक कहते हैं, या लेखक ने यह आत्मकथा के रूप में पाठ प्रस्तुत किया है, तो वे कहते हैं, मुझे याद है, यानी लेखक ने अपने बचपन के एक प्रसंग को यहाँ पर चित्रित किया है। वह कहते हैं, मुझे याद है तब मैं नौवीं कक्षा का छात्र था। यानी देखिएगा, आपसे भी दो तीन साल से लेखक छोटे थे, तब से उन्होंने प्रयास किया था मंच उद्घोषक या मंच संचालक या उद्घोषक बनने के लिए, एंकर बनने के लिए। यानी लेखक कहते हैं, कि मैं नौवीं कक्षा का छात्र था। छात्र यानी विद्यार्थी, आप सबको पता है यह शब्द अक्सर हम इस्तेमाल करते हैं। विद्यालय के प्रांगण में गांधी जयंती का आयोजन किया गया था। हम भी अक्सर करते हैं हमारे स्कूल कॉलेज में। महान लोगों की जयंती या पुण्यतिथि का समारोह हम आयोजित करते हैं। उसी प्रकार लेखक के बचपन का प्रसंग यहाँ पर लेखक ने कहा है कि जब वे नौवीं कक्षा के में पढ़ते थे, तब उनके स्कूल के विद्यालय के प्रांगण में महात्मा गांधी जी की जयंती का आयोजन किया गया था और लेखक ने भाषण देना था। यानी लेखक कहते हैं, मुझे भी भाषण देने के लिए चुना गया। हम भी चुनते हैं ना। चलो सुहास, तुम इस वक्त भाषण दे दो। कोमल, आपको इस विषय पर भाषण देना है। यानी ऐसे होनहार बच्चे होते हैं, उनके लिए यह सुनहरा मौका अध्यापक देते हैं। उसी प्रकार लेखक को भी एक मौका मिल गया गांधी जयंती के अवसर पर भाषण देने का। लेखक कहते हैं, जब मैं मंच पर जाते ही हाथ पैर थरथराने लगे। अक्सर बच्चे शुरू शुरू में जब भाषण देने के लिए जाते हैं, तब वे घबराते हैं, उनके हाथ पैर थरथराते हैं। उसी प्रकार लेखक भी घबरा गए, उनके हाथ पैर थरथराने लगे। जो कुछ याद किया था लगा सब भूल गया। लेखक को लगा, अरे भाई, मैंने जो भी कुछ रटा था, जो भी कोई याद किया था, मानो वो सब भूल गया। लेकिन कुछ पल के लिए जैसे होश ही खो बैठा हूँ, पर फिर खुद को संभाला। यानी यहाँ पर संभलने का काम किसने किया? खुद लेखक ने। उन्होंने वहाँ पर मन ही मन कहा, महान व्यक्तियों के आरंभिक जीवन के प्रसंगों को याद किया कि किस तरह कुछ नेता हकलाते थे। हकलाना यानी मुंह में ही बातें करना, किसी को सुना ही न देना। हम करते हैं ना, अ अ अ, इस तरह। कुछ कामते थे, यानी जो थरथराते थे, कांपते थे, पर बाद में वे कुशल वक्ता बने। यानी लेखक ने उसी वक्त बड़े नेताओं को याद किया, उनके प्रसंगों को याद किया और खुद को संभाला।
ये बातें याद आते ही हिम्मत जुटाकर मैंने बोलना शुरू किया और बोलता ही गया। इस तरह लेखक ने खुद को संभाला और वे घबराए हुए थे, लेकिन हिम्मत जुटाकर नेताओं के प्रसंगों को याद करके फिर से अपना भाषण वे बोलते रहे बोलते रहे। भाषण समाप्त हुआ। खूब तालियाँ बजी, खूब वाह वाह हुई। कहने का मतलब यह है कि थोड़ी सी हिम्मत और आत्मविश्वास ने मुझे भविष्य की राह दिखा दी और मैं एक सफल सूत्र संचालक के रूप में प्रसिद्ध हो गया। देखिएगा, जैसे कि लेखक ने अपने बचपन का एक प्रसंग यहाँ पर कहा है, जब वे नब्बे कक्षा के थे, भाषण देने के लिए मंच पर गए, भाषण देना दूर की बात, वे घबरा गए, उनके हाथ पैर थरथराने लगे। वे जो कुछ उन्होंने भाषण कंठस्थ किया था वह वे भूल गए, लेकिन कुछ पल के लिए उन्होंने होश संभाला, खुद को संभाला और महान व्यक्तियों के आरंभिक जीवन के प्रसंगों को याद किया और खुद के, खुद को खुद ने संभाला और वे भाषण देते ही गए और भाषण में वे सफल हो गए। यानी जब भी हम डरते हैं, डर स्वाभाविक गुण है मनुष्य का। जब भी हम डरते हैं तो हमें क्या करना चाहिए? अपनी हिम्मत हमें जुटानी चाहिए और थोड़ा सा आत्मविश्वास, थोड़ा सा आत्मविश्वास हमें होना ज़रूरी है। हिम्मत और आत्मविश्वास अगर हमारे पास हो तो कोई भी काम हम आसानी से कर सकते हैं। और इसी तरह लेखक ने भी हिम्मत और आत्मविश्वास को जुटाकर सफल सूत्र संचालक के में सफल सूत्र संचालक बन गए और बन ही नहीं गए, मशहूर हो गए, प्रसिद्धि उन्होंने पाई। आगे हम देखते हैं कि सूत्र संचालक या सूत्र संचालन के कौन-कौन से प्रकार है।
सूत्र संचालक के प्रमुख प्रकार है शासकीय कार्यक्रमों का सूत्र संचालन, दूरदर्शन के हेतु सूत्र संचालन, रेडियो के हेतु सूत्र संचालन, राजनीतिक, सामाजिक तथा सांस्कृतिक कार्यक्रमों का सूत्र संचालन। यानी कि अक्सर हम देखते हैं किसी शासकीय कार्यक्रमों का सूत्र संचालन होता है, दूरदर्शन के हेतु सूत्र संचालन होता है, रेडियो हम सुनते हैं, उस रेडियो पर भी कई सूत्र निवेदक होते हैं, सूत्र संचालन करने वाले महिलाएँ होती हैं, पुरुष होते हैं। राजनीतिक कार्यक्रम हो या सामाजिक कार्यक्रम हो तथा सांस्कृतिक कार्यक्रम हो, उनका सूत्र संचालन अलग-अलग प्रकार का होता है। तो वह यह हो गए सूत्र संचालन के प्रकार। अब हम पहले शासकीय सूत्र संचालन तथा राजनीतिक सूत्र संचालन किस तरह होता है इसके बारे में चर्चा करते हैं। शासकीय एवं राजनीतिक समारोह, समारोह यानी कार्यक्रम पता है हमें। समारोह के सूत्र संचालन में प्रोटोकॉल का बहुत ध्यान रखना पड़ता है। एक प्रोटोकॉल होता है, एक नियम होता है, इस नियम के बाहर नहीं चलना चाहिए। तो शासकीय कार्यक्रम एवं राजनीतिक कार्यक्रम में अगर हम सूत्र संचालन करते हैं तो वहाँ पर प्रोटोकॉल का बहुत ध्यान रखना पड़ता है। किस तरह? तो उस कार्यक्रम में जो महत्वपूर्ण लोग होते हैं उन्हें महानुभाव हम कहते हैं। अनुभव महान होता है उन लोगों का, तो उनके पदों के अनुसार उनके नामों की सूची बनानी पड़ती है। उसके बाद किसका किसके हाथों सत्कार करना है इसकी भी योजना बनानी पड़ती है। हम अक्सर देखते हैं जब भी हम एकाध समारोह को बारीकी से देखते हैं या उसका निरीक्षण करते हैं तो मंच पर जो विभूतियाँ बैठी होती हैं वहाँ पर उनके पदों के अनुसार, यानी पद यानी जिसे मराठी में हम हुद्दा भी कहते हैं, यानी जैसे कि हमारे कॉलेज का कार्यक्रम है, हम एक आध कार्यक्रम का आयोजन करते हैं और आप सूत्र संचलन कर रहे हैं, तो पहले आप विद्यार्थियों का सत्कार नहीं करेंगे, जो अतिथि होते हैं, जो अध्यक्ष महोदय होते हैं, उनका पहले हम सत्कार करते हैं। यानी पदों के अनुसार हमें वहाँ पर सत्कार करना होता है और इसकी भी योजना बनानी पड़ती है। चलो गए सूत्र संचलन की सूत्र संचलन की संचलन को संभाला और चलो बोल पड़े, ऐसा नहीं होता, इसकी भी योजना बनानी पड़ती है। इस प्रकार का सूत्र संचालन करते समय अति आलंकारिक भाषा का प्रयोग से बचना चाहिए। यानी भाषा कौन सी होनी है चाहिए? सीधी सरल भाषा का इस्तेमाल शासकीय एवं राजनीतिक कार्यक्रमों में करना पड़ता है, यानी सटीक भाषा का उपयोग करना पड़ता है। आगे प्रकार जो है, दूरदर्शन तथा रेडियो कार्यक्रमों का सूत्र संचालन। अक्सर हम देखते हैं जैसे कि हमारे समाज में कुछ कार्यक्रम होते हैं, कुछ समारोह होते हैं, कुछ शासकीय कार्यक्रम होते हैं, कुछ राजनीतिक कार्यक्रम होते हैं, लेकिन कुछ कार्यक्रम हम दूरदर्शन तथा रेडियो से भी सुनते आए हैं या सुनते रहते हैं। तो इसमें क्या फ़र्क है, यह भी देखना जरूरी है। दूरदर्शन अथवा रेडियो पर प्रसारित किए जाने वाले कार्यक्रम या समारोह की संपूर्ण जानकारी होनी चाहिए। देखिएगा, अक्सर हमारे घर में हम टीवी देखते हैं, दूरदर्शन देखते हैं, या हमारे घर में रेडियो होता है, उसे हम सुनते हैं। क्या वे ऐसे ही बोलते हैं बिना बिना तैयारी किए हुए? नहीं, वो क्या करते हैं, पहले तैयारी करते हैं, उसे रिकॉर्ड करते हैं, बाद में प्रसारित करते हैं। यानी प्रसारण के पूर्व वो क्या करते हैं, अपने कार्यक्रमों की, अपने समारोहों की पूरी जानकारी प्राप्त करते हैं। और फिर दूसरा मुद्दा है, वो क्या करते हैं, कार्यक्रम की संहिता लिखकर तैयार करते हैं। यानी जो भी कार्यक्रम प्रस्तुत करना है, प्रसारित करना है, उसकी संहिता लिखना जरूरी होता है। उसके पश्चात वे क्या करते हैं, कार्यक्रम प्रारंभ करते हैं और धीरे धीरे उस कार्यक्रम को विकास की ओर लेते जाते हैं। भाषा का प्रयोग कार्यक्रम और प्रसंगानु प्रसंगानुसार किया जाना चाहिए। जैसे कि रोचकता और विभिन्न संदर्भों का समावेश कार्यक्रम में चार चांद लगा देता है। यानी चार चांद लगा देना, कार्यक्रम को और निखारना, सौंदर्य, कार्यक्रम का सौंदर्य बढ़ाना। इस तरह यह दूरदर्शन तथा रेडियो कार्यक्रम का सूत्र संचलन किया जाता है। इस तरह हमने इस तरह हमने आज पाठ के पूर्वार्ध में मैं उद्घोषक इस पाठ के लेखक आनंद सिंह का परिचय देखा। उसके बाद इस पाठ के पूर्वार्ध में मैं उद्घोषक इसके बारे में चर्चा की। बाद में जब लेखक सफल उद्घोषक बने, उद्घोषक के पूर्व उन्होंने किस तरह कष्ट उठाए इसके बारे में चर्चा की। लेखक के बचपन के प्रसंग के बारे में चर्चा की। उसके बाद सूत्र संचालन के प्रमुख प्रकार के बारे में जानकारी ली और शासकीय सूत्र संचालन तथा रेडियो दूरदर्शन का सूत्र संचालन के बारे में चर्चा की। पाठ का उत्तरार्ध हम अगली वीडियो में देखेंगे।